Construction industry में DPR क्या होता है? एक DPR का फुल फॉर्म होता है Daily Progress Report और एक DPR का फुल फॉर्म होता है detail project report. Detail project report क्या होता है, क्यों एक क्लाइंट हमेशा DPR पहले बनाता है टेंडर रिलीज करने से पहले, क्यों क्लाइंट को जरूरत पड़ता है DPR का, कैसे DPR बनाते हैं और DPR होता क्या है, what why how. So detail project report क्या होता है, Detailed Project Report के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती है, क्यों टेंडर के पहले DPR बनाया जाता है, इसको हम लोग विस्तार से देखेंगे। नमस्कार, मैं निशांत गोस्वामी आप सभी Civil Engineers का Reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। इंजीनियर्स, DPR जानना बहुत जरूरी है। आपने जैसे कि सुना होगा बहुत बार कि कोई भी प्रोजेक्ट का टेंडर निकलता है, उसके पहले बोला जाता है कि इस प्रोजेक्ट का DPR बन चुका है या DPR रनिंग फेज में है, बन रहा है। मतलब टेंडर रिलीज होने के लिए पहले DPR बनना जरूरी होता है। तो क्लाइंट DPR या तो अपने कंसल्टेंट से बनवाता है या खुद बैठ के DPR बनाता है। तो DPR क्या होता है, क्यों बनाया जाता है, इसको हम लोग विस्तार से देखेंगे। DPR का मतलब होता है Detailed Project Report. नाम से पता चल रहा है पूरे प्रोजेक्ट का डिटेल्ड रिपोर्ट। तो डिटेल्ड रिपोर्ट जनरली हमारे दिमाग में आता है रिपोर्ट तो कब होता है, जब कोई चीज समाप्त हो जाता है तब रिपोर्ट। नहीं, Construction इंडस्ट्री में कई तरह के रिपोर्ट्स बनते हैं जो कि प्लानिंग फेज में भी रिपोर्ट बनता है, रनिंग फेज में भी रिपोर्ट बनता है और कंप्लीशन फेज में भी रिपोर्ट बनता है। ठीक वैसा ही कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स में कोई भी प्रोजेक्ट का टेंडर निकलने वाला होता है या टेंडर निकालने को होता है तो उसके पहले हमें DPR बनाने की जरूरत होती है, Detailed Project Report जो कि क्लाइंट बनाता है, तभी वो टेंडर फर्दर आगे का वो अपना कार्य प्रोसीड कर सकता है। तो Detailed Project Report होता क्या है, इसमें क्या-क्या चीजें होती है, इसमें आप किन-किन चीजों को बनाना पड़ता है क्लाइंट को ताकि वो एक अपने कंक्लूजन में पहुंचे और फिर बीओक्यू और, और फिर अपना टेंडर रिलीज कर सके। तो DPR में आपको प्रोजेक्ट डिस्क्रिप्शंस होते हैं, इसमें प्रोजेक्ट का लोकेशंस बताया जाता है, कॉस्ट डिस्क्रिप्शंस रहते हैं, इसमें ये बताया जाता है कि जहाँ पे प्रोजेक्ट होने वाला है, प्रपोज लोकेशन जो है साइट, वहाँ का जियोग्राफिकल कंडीशंस क्या है, फिर जो डिज़ाइन, ड्राइंग, फोटोज, ये सारे चीज़ भी उस Detailed Project Report में दिया जाता है। साथ ही वहाँ पे एबिलिटी ऑफ यूटिलिटीज़ क्या है, यूटिलिटीज़ मतलब होता है कोई चीज़ की ज़रूरत, वहाँ पे किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और उसकी क्या अवेलेबिलिटी है, रिसोर्स की क्या अवेलेबिलिटी है वहाँ पे, वो चीज़ उसमें बताया जाता है। साथ ही वहाँ पे टेक्निकल अरेंजमेंट्स बताए जाते हैं। टेक्निकल DPR के अंदर टेक्निकल अरेंजमेंट्स के मतलब कि इस तरह के प्रोजेक्ट्स में कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं, एक तरीके से कह सकते हैं बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया DPR के अंदर भी डिस्क्राइब किया जाता है। साथ ही कॉस्ट डिटेल बताया जाता है कि फाइनेंशियली क्या टेंटेटिव ये प्रोजेक्ट का कॉस्ट होने जा रहा है या कंक्लूजन एक तरीका का फाइनल कॉस्ट, बजटेड कॉस्ट क्या होगा, ये कॉस्ट के अंदर रहता है। साथ ही यहाँ पे क्वालिटी प्लान भी बताया जाता है कि क्वालिटी जो वहाँ पे जो भी प्रोजेक्ट हमारा होने जा रहा है वहाँ पे पूरा क्वालिटी का एक तरह का मास्टर प्लान दिया जाता है DPR के अंदर, किस स्टेज में कौन-कौन सा टेस्टिंग होगा, ये सारे चीज़ DPR के अंदर डिस्क्राइब स्पेसिफिकेशंस के साथ रहता है। साथ ही आपको S H E safety health environment से related each and everything terms and conditions उस DPR में मेंशन किया जाता है, क्योंकि हर प्रोजेक्ट में सेफ्टी हेल्थ इन्वायरमेंट बहुत ही जरूरी होता है। साथ ही इसके साथ आपको उस DPR के अंदर ये भी बताया जाता है मेथडोलॉजी कि जो प्रोजेक्ट आपका आ रहा है या होने वाला है प्रोजेक्ट जिसके टेंडर निकलेंगे, उस प्रोजेक्ट का मेथडोलॉजी क्या होगा, कंस्ट्रक्शन के प्रोसीजर्स क्या होंगे, कौन-कौन से स्टेप्स, कौन-कौन से स्टेजेस से आपको गुजरना है, सारे चीज डिस्क्राइब किया होता है ईच एंड एवरीथिंग उस Detailed Project Report में कंस्ट्रक्शन मेथडोलॉजी के क्लॉज में दिया होता है, चैप्टर बाय चैप्टर एक एक चीज वहां पे डिस्क्राइब किया होता है। साथ ही वेंडर्स के डिटेल्स दिए होते हैं। बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स जहां पे क्लाइंट अपने वेंडर्स का इनलिस्टिंग पैनलमेंट बना के रखता है DPR के अंदर कि जो भी कॉन्ट्रैक्टर फाइनल कॉन्ट्रैक्टर होगा उसको जो भी मटेरियल सप्लाई, जो भी मटेरियल्स का डिप्लॉयमेंट साइट पे करेंगे वो इस पार्टिकुलर लिस्टेड वेंडर से ही माल ले सकते हैं, मटेरियल ले सकते हैं, रिसोर्स डिप्लॉय कर सकते हैं। तो ये चीजें भी दिया होता है। टेंटेटिव टाइम का भी आइडिया पूरे उस Detailed Project Report में दिया होता है स्टेज बाय स्टेज कि कौन से स्टेज कितने पीरियड ऑफ टाइम, कितने ड्यूरेशन ऑफ टाइम रहेगा, कंप्लीशन पीरियड कब होगा, स्टार्टिंग कब होगा, प्रोग्रेस कैसे कैसे प्रोग्रेस हो रहा है, उसके टेंटेटिव टाइम पीरियड दी होती है Detailed Project Report में। अब बात करते हैं Detailed Project Report क्लाइंट को क्यों जरूरत पड़ता है। तो क्लाइंट कभी भी कोई भी प्रोजेक्ट निकालता है तो वो उसका मेन एक बेंचमार्क यही होता है कि उसको प्रॉफिट हो। तो प्रॉफिट किस सेंस में होगा, टाइम, कॉस्ट और जो भी बजटेड टाइम है, जो भी बजटेड कॉस्ट है, सक्सेसफुली उसको अचीव कर लेता है क्लाइंट। क्लाइंट अचीव करने का मतलब जिसको वो क्लाइंट प्रोजेक्ट देगा फाइनल कॉन्ट्रैक्टर, वो अगर अचीव करता है तो अल्टीमेटली क्लाइंट को फायदा होगा within the budgeted cost. Within the budgeted cost मतलब जो भी आपस में क्लाइंट और कॉन्ट्रैक्टर के बीच में तय हुआ, हुआ अमाउंट होता है, that is a bidding cost.
फाइनल कॉन्ट्रैक्टर का जो बिडिंग कॉस्ट है उन तय सीमे के हिसाब से, तय टाइम के हिसाब से, समय के हिसाब से, बजटिंग के हिसाब से अगर वो प्रोजेक्ट सक्सेसफुली कंप्लीशन हो जाता है तो उसको माना जाता है successful complete completion of the project. तो क्लाइंट इसलिए ये DPR पहले से बना के रखता है कि एक एक चीज उसको डिस्क्राइब करके दिया होता है कि आपको बाद में किसी भी चीज़ का प्रॉब्लम ना हो। साथ ही यहाँ पे DPR बनाने का मेन मकसद यही होता है कि ट्रैक किया जा सके प्रोजेक्ट जो भी रनिंग में होगा उसको अपने Detailed Project Report के हिसाब से ट्रैक किया जा सके कि हमने क्या मेंशन किया था और वहाँ पे क्या हो रहा है। जैसे कि मैंने बताया क्वालिटी, मेथडोलॉजी, आपका safety, health environment, costing detail, time scheduling, descriptions, design plan, photos, geographical conditions, scope of the project, project का डिस्क्रिप्शंस, प्रोजेक्ट का डिस्क्रिप्शंस में पूरा डिस्क्रिप्शंस दिया होता है प्रोजेक्ट के बारे में कि प्रोजेक्ट का क्या आपका नाम क्या है, प्रोजेक्ट का स्कोप क्या है, ये सारे चीज़ इस DPR में दिया होता है। तो कंफ्यूजन ना हो कि DPR, daily progress report और डिटेल प्रोजेक्ट, बहुत सारे लोग आ, हमने देखा है यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस लोग Detailed Project Report और DPR को इंटर रिलेट कर लेते हैं, बोलते हैं दोनों सेम है। दोनों सेम नहीं है। Daily Progress Report वो एक contractor daily progress report maintain करता है, जो भी वहां पे एग्जीक्यूशन हो रहा है वो डेली का डेली अपना प्रोग्रेस रिपोर्ट मेंशन कर रहा है। DPR जो होता है Daily Progress Report भी मेंशन होता है, वीकली भी होता है, मंथली भी होता है। लेकिन Detailed Project Report जो होता है वो क्लाइंट ही बनाता है और क्लाइंट या तो क्लाइंट खुद डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है या क्लाइंट अपने कंसल्टेंट के थ्रू बनाता है और उसको आपको फाइनल करके, उसको फाइनल उसको डिसाइड करके, उसको फाइनल कंक्लूज करके रिलीज कर देता है। Detailed Project Report कोई भी देख सकता है, आप भी देख सकते हैं, मैं भी देख सकता हूं, कोई भी देख सकते हैं। Detailed Project Report आपके आ, कोई भी प्रोजेक्ट का टेंडर निकलने के पहले वो रिलीज हो चुका होता है, यूनिवर्सली कोई भी देख सकता है Detailed Project Report. नेट पे, गूगल पे भी आप कोई भी प्रोजेक्ट का देख सकते हैं, मैक्सिमम ऑलमोस्ट सारे प्रोजेक्ट्स का अवेलेबिलिटी मिलेगा नेट पे। Detail project report, detail project report project शुरू होने से पहले, टेंडर निकलने से पहले आपका Detailed Project Report बन चुका होता है। बहुत बार ऐसा होता है कि ड्राइंग, डिजाइन ये सब बनने के बाद Detailed Project Report बनता है, ज्यादातर ऐसा ही होता है। तो Detailed Project Report बनाने में भी तीन स्टेप्स होते हैं। अब तीन स्टेप्स क्या होता है? इंसेप्शंस प्रोजेक्ट्स, इंसेप्शंस रिपोर्ट बनता है, इंसेप्शंस रिपोर्ट। अब इंसेप्शंस रिपोर्ट क्या होता है? दूसरा फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनता है और फिर थर्ड स्टेज में आपका Detailed Project Report बनता है। तो इंसेप्शंस रिपोर्ट हम लोग समझेंगे, इंसेप्शंस रिपोर्ट क्या होता है। Detailed Project Report बनाने के लिए हमें इंसेप्शंस रिपोर्ट बनाने की आवश्यकता होती है। तो इंसेप्शंस मतलब होता है बहुत, मतलब बहुत ही स्टार्टिंग फेज में प्रोजेक्ट आपका बहुत ही स्टार्टिंग फेज में, अभी मतलब वहां पे हमारा साइट लोकेशन ये सब डिसाइड हुआ है, डिसाइड हुआ है कि हमें प्रोजेक्ट बनाना है, प्रोजेक्ट हमारे रिलीज करना है, टेंडर रिलीज करना है, मतलब बहुत ही स्टार्टिंग फेज में साइट का इन्वेस्टिगेशन क्लाइंट करता है, जियोग्राफिकल कंडीशंस सर्वे करेगा, बहुत सारी चीज़ें करेगा। तो उस सर्वे और उस इन्वेस्टिगेशन को हम लोग इंसेप्शन रिपोर्ट बनाते हैं, जो कि बहुत ही पहला फेज होता है। तीन फेज में Detailed project report जाके बनता है। तो इंसेप्शन रिपोर्ट में क्या होता है कि बेसिक क्राइटेरिया चेक होता है, सॉइल इन्वेस्टिगेशन होगा, जियोग्राफिकल कंडीशंस देखा जाएगा, एबिलिटी ऑफ यूटिलिटीज देखा जाएगा, रिसोर्स देखा जाएगा कि वहाँ पे क्या ट्रांसपोर्टेशन की क्या सुविधा है, एबिलिटी ऑफ यूटिलिटीज क्या है, ट्रांसपोर्टेशन में आने जाने में तो दिक्कत नहीं है, कंडीशंस क्या है, ये सारा एब्जॉर्बेशंस ऑब्जर्व किया जाता है। इंसेप्शन रिपोर्ट तब बनता है ये सारे ऑब्जर्वेशन करने के बाद। अब ये इंसेप्शन रिपोर्ट जब बन जाता है तब तैयार होता है फिजिबिलिटी रिपोर्ट। अब फिजिबिलिटी रिपोर्ट में क्या होता है, ड्राइंग, डिजाइन, ये सारे चीज फाइनल होते हैं। और ड्राइंग डिजाइन फाइनल होने के बाद फिर यहाँ पे कॉस्टिंग की बात होती है, टाइमलाइन सेट किया जाता है फिजिबिलिटी रिपोर्ट में। फिजिबिलिटी रिपोर्ट में टाइमलाइन सेट होता है, कॉस्टिंग बताया जाता है कि ये हमारा कॉस्टिंग रहेगा, हमारा बजटेड मतलब क्लाइंट का बजटेड कॉस्ट ये रहेगा। फिर से इसमें प्रॉफिट तय किया जाता है कि हम लोग आपको 10 से 15% प्रॉफिट देंगे, क्लाइंट देगा कॉन्ट्रैक्टर को, वो बेंचमार्क में फिक्स रहता है। फिजिबिलिटी रिपोर्ट में सारे आउटलाइंस दिए होते हैं। और ये सारे चीज होने के बाद फिजिबिलिटी रिपोर्ट में मेथडोलॉजी भी डिस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि मैंने बताया Detailed project report में मेथडोलॉजी, कंस्ट्रक्शन का क्या मेथडोलॉजी होगा वो भी दिया होता है फिजिबिलिटी रिपोर्ट में। तो ये फिजिबिलिटी रिपोर्ट और इंसेप्शन रिपोर्ट बनने के बाद आपका पूरा कंप्लीट फाइनल जब कंक्लूजन होता है तो Detailed project report बनता है, जो कि summary, date and location of the project, project का description, scope, design drawings, costing, technical arrangements, quality assurance, quality audit plan, methodology, SHE, safety health environment, vendors की लिस्ट, ये सारे चीज Detailed project reports के अंदर दिए होते हैं। Specifications wise each and everything आपको कंप्लीट पैकेज मिलता है Detailed project report के अंदर। और Detailed project report बनने के बाद फिर आपका BOQ and tender release होता है। और इनफैक्ट जो DPR बनता है टेंडर रिलीज करने के लिए, और हमारा जो फाइनल कॉन्ट्रैक्टर को जब क्लाइंट प्रोजेक्ट देता है, जब कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है, तो Detailed project report बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, क्योंकि उसमें जो Detailed project report में जो टर्म्स एंड कंडीशंस कुछ मेंशन रहते हैं उससे रिलेटेड भी ड्राफ्टिंग की जाती है कॉन्ट्रैक्ट में। तो DPR को इंटर रिलेट करके कॉन्ट्रैक्ट पेपर भी ड्राफ्ट होती है। तो DPR इसलिए इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में रहते हैं कि DPR, daily progress report, detail project report, ये सब एक ही है।
और detail project report project completion होने के बाद भी बनता है। तो प्रोजेक्ट कंप्लीशन होने के बाद जो रिपोर्ट बनता है उसको कंप्लीशन Project Report बोलते हैं या प्रोजेक्ट कंप्लीशन रिपोर्ट बोलते हैं, जो कि उसमें आपका each and everything cost variance, profit variance, each and everything tracking, resource allocations, ये सारी चीज़ कंप्लीशन Project Report में मिलता है, जिससे क्लाइंट और कॉन्ट्रैक्टर अपने फ्यूचर के प्रोजेक्ट्स में यूज कर सकते हैं एज ए बेंचमार्क कि पिछला प्रोजेक्ट में क्या नुकसान हुआ था या क्या हमारे डिफिकल्टीज आई थी, तो वो कंप्लीशन Project Report के आधार पे किया जाता है। Detailed Project Report जो होता है वो फ्यूचर मतलब आने वाले प्रोजेक्ट जो है, प्रपोज प्रोजेक्ट, उसके एक्टिविटीज में हमारे कैसे परफॉर्म करना है, कैसे मेथडोलॉजी फॉलो करना है, क्या क्वालिटी होगा, कैसे टेस्टिंग होगा, किस स्टेज पे कौन सा टेस्टिंग होगा, ऐसे चीज क्या सेफ्टी हेल्थ इन्वायरमेंट का रूल एंड रेगुलेशंस क्या होंगे, ये सारे चीज Detailed Project Report में दिया होता है। टाइमलाइन दिया होता है, बेस लाइन दिया होता है Detailed Project Report में। इनफैक्ट आप बोल सकते हैं प्रोजेक्ट को रन कराने के लिए DPR बनता है, और कंप्लीशन Project Report वो पूरे प्रोजेक्ट का कंप्लीशन होने पे कंक्लूजन रिपोर्ट बनता है, जो कि आने वाले प्रोजेक्ट्स में क्लाइंट और कंस्ट्रक्शन जो कॉन्ट्रैक्टर होगा, जो फाइनल कॉन्ट्रैक्टर, उसके लिए बेनिफिशियल होता है। आप सभी Civil Engineers को पता होगा हमारा Reinforce app लॉन्च हो चुका है, ऑलमोस्ट वन मंथ कंप्लीट हो चुके हैं। काफ़ी लोगों ने, काफ़ी इंजीनियर्स ने प्यार दिया और काफ़ी लोगों ने इंस्टॉल किया और कोर्स परचेज कर रहे हैं। क्वालिटी कंटेंट के साथ हम लोग कंप्रोमाइज़ नहीं किए हैं। ईच एंड एवरीथिंग आपको वहाँ पे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में जो डिमांड है उसको हम लोग वहाँ पे डिज़ाइन और वहाँ पे ड्राफ्ट करके कोर्स कंटेंट तैयार किए हैं, जो कि इंडस्ट्री के एक्सपर्ट के द्वारा हम लोग प्री रिकॉर्डेड सेशंस वहाँ पे अपलोड किए हैं। आप लोग चाहें, आप लोग के लिए अपने स्किल्स को अपग्रेड करने के लिए सुनहरा मौका है। आप यहाँ पे हमारे Reinforce ऐप को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें और कई तरह के पैकेजेस हमने वहाँ पे बनाया है, जिसको बिल्डिंग करना है, जिसको Highway ब्रिज इंफ्रास्ट्रक्चर में जाना है, जिसको सिर्फ बिल्डिंग करना है या जिसको सारे चीज़ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स लेवल्स की एवरीथिंग करना है, ये पैकेज के रूप में हमने वहाँ पे डिज़ाइन किया है। आप हमारे ऐप पे जाएँ और फेस्टिवल ऑफर डिस्काउंट अभी भी जारी है, इस कूपन कोड को आप अप्लाई करें जो कि दिवाली 25 और आर क्यू एस टी 15 आप अप्लाई करेंगे तो जो भी हमारा लॉन्चिंग डिस्काउंट ऑफर चल रहा है उसमें भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और आप कोर्स कंटेंट वहाँ पे परचेज कर सकेंगे लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। साथ ही आपको ट्रेनर असिस्टेंस मिलेंगे, इंस्टेंट रिस्पॉन्स दिया जा रहा है जो भी हमारे कोर्स को परचेज कर रहे हैं। किसी भी तरह की दिक्कत आ रही है तो तुरंत हमारे ट्रेनर्स तुरंत रिस्पॉन्ड असिस्टेंस कर रहे हैं। आप कोर्स को परचेज करें और बहुत ही अफोर्डेबल फी में अपने नॉलेज को, अपने प्रैक्टिकल स्किल्स को अपग्रेड करें। Thank you.